नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम क्लास 9th social science से इकोनॉमिक्स का chapter 4 food security of India, Bharat me khadya suraksha, इस चैप्टर से कुछ vvi mcqs देखेंगे जो एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह इकोनॉमिक्स का लास्ट चैप्टर है, यानी कि चैप्टर 4 है। इससे पहले के 3 चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं और तीनों वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अलावा आपको जियोग्राफी और हिस्ट्री से भी कुछ वीडियोस जो है मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जो है लिंक दिया हुआ है, चेक कर लीजिएगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, पीडीएस का पूर्ण रूप क्या है? पीडीएस का पूर्ण रूप क्या है? देखिए, पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसके अंतर्गत भारतीय खाद्य निगम द्वारा एकत्रित अनाज को उचित मूल्य वाली दुकानों के माध्यम से समाज के सबसे अधिक निर्धनों में वितरित किया जाता है। ठीक है, पीडीएस का पूर्ण रूप हो जाएगा आपका सार्वजनिक वितरण प्रणाली। ऑप्शन सी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है यहाँ पर सार्वजनिक वितरण प्रणाली में किन किन वस्तुओं का वितरण किया जाता है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली में किन किन वस्तुओं का वितरण किया जाता है? गेहूं, चावल, मिट्टी तेल, चीनी, इनमें सभी। देखिए, सार्वजनिक वितरण प्रणाली में जो है गेहूं, चावल, मिट्टी तेल, चीनी, ये सभी जो है वितरण किया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, इनमें सभी। नेक्स्ट है, भारत में उस योजना जिसमें गरीबों में सबसे गरीब लोग आते हैं। भारत के उस योजना जिसमें गरीबों में सबसे गरीब लोग आते हैं, तो आपको उस योजना का याद, योजना का नाम याद रखना है, अंत्योदय अन्न योजना। ठीक है, योजना का नाम है अंत्योदय अन्न योजना, जो कि 2000 में शुरू की गई थी। नेक्स्ट है, भारत में राशन प्रणाली कब शुरू हुई? भारत में राशन प्रणाली कब शुरू हुई? आपको याद रखना है 1940 के दशक में। ठीक है, 1940 के दशक में आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बीपीएल कार्ड किसको दिया जाता है? बीपीएल कार्ड किसको दिया जाता है? निर्धनों में भी निर्धन लोगों के लिए, निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों के लिए, अन्य सभी लोगों के लिए, इनमें कोई नहीं। देखिए, बीपीएल यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है, जिसे गरीबी रेखा से नीचे कहा जाता है। ऐसे परिवार जो सरकार द्वारा निर्धारित मापदंड के अनुसार गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करते हैं, उन्हें बीपीएल कार्ड जारी किया जाता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों के लिए। ठीक है, आपको याद रखना है।
चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर अन्नपूर्णा प्रणाली कब लागू की गई? अन्नपूर्णा प्रणाली कब लागू की गई? आपको याद रखना है 2000 में लागू की गई थी, ठीक है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा 2000। नेक्स्ट है यहाँ पर 1943 में भारत में सबसे भयानक अकाल कब पड़ा था? 1943 में भारत में सबसे भयानक अकाल कब पड़ा था? कब पड़ा था, कहाँ पड़ा था? यहाँ पर हो जाएगा कहाँ पड़ा था, ओडिशा, बंगाल, बिहार या तमिलनाडु। 1943 में भारत में सबसे भयानक अकाल जो है आपको याद रखना है पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में पड़ा था 1770 में, ठीक है। भारत में बंगाल में सन 1770 में सबसे अधिक विनाशकारी अकाल पड़ा था, आपको याद रखना है पश्चिम बंगाल। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर कहाँ हो जाएगा, ठीक है, कहाँ पड़ा था, तो आपको याद रखना है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट है यहाँ पर लक्षित सार्वजनिक वितरण कब आरंभ किया गया? लक्षित सार्वजनिक वितरण कब आरंभ किया गया? आपको याद रखना है 1997 में, ठीक है, 1997। लक्षित सार्वजनिक वितरण कब आरंभ किया गया था? उन्नीस सौ संतानवे में। नेक्स्ट है यहाँ पर मौसमी भूख किस क्षेत्र में प्रचलित है? मौसमी भूख किस क्षेत्र में प्रचलित है? शहरी क्षेत्रों में या ग्रामीण क्षेत्रों में या महानगरीय क्षेत्रों में या उपनगरीय क्षेत्रों में? देखिए मौसमी भूखमरी तब पैदा होती है जब कोई व्यक्ति पूरे साल काम पाने में असमर्थ रहता है। यह भूखमरी मुख्यतः गांवों में फैली हुई है, ठीक है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ग्रामीण क्षेत्रों में। नेक्स्ट है यहाँ पर एफसीआई। एफसीआई का पूर्ण रूप क्या है? एफसीआई, देखिए एफसीआई का पूर्ण रूप है भारतीय खाद्य निगम, food corporation of India, food corporation of India भारतीय खाद्य निगम। एफसीआई भारत का एक सरकारी निकाय है जो देश भर में खाद्यान्नों की खरीद बिक्री और वितरण से संबंधित है। यह देश के नागरिकों के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करता है। एफसीआई की स्थापना आपको याद रखना है 1965 हो जाएगा, ठीक है, 1965 में हुई थी एफसीआई की स्थापना, आपको याद रखना, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पर बफर स्टॉक क्या है? बफर स्टॉक क्या है? देखिए बफर स्टॉक अगर बात करें, यह सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज का भंडार है, ठीक है। बफर स्टॉक क्या है आपको याद रखना है, सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज का भंडार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर पीला कार्ड किसे जारी किया गया जाता है? पीला कार्ड किसे जारी किया जाता है? पीला कार्ड, पीला कार्ड देखिए गरीबी रेखा से नीचे के लोगों को जो है पीला कार्ड जारी किया जाता है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, खाद्य असुरक्षित कौन वर्ग है? खाद्य असुरक्षित कौन वर्ग है? भूमिहीन श्रमिक, पारंपरिक दस्तकार, कामगार, निराश्रित तथा भिखारी, इनमें सभी। देखिए खाद्य असुरक्षित कौन वर्ग है, तो इनमें से करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इनमें सभी। भूमिहीन श्रमिक, पारंपरिक दस्तकार, कामगार, निराश्रित तथा भिखारी। ठीक है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, इनमें सभी। नेक्स्ट है, एन एफ एच एस का पूर्ण रूप क्या है? एन एफ एच एस का पूर्ण रूप क्या है? आपको याद रखना है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, राष्ट्रीय स्वास्थ्य एवं पारिवारिक सर्वेक्षण। ठीक है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य एवं पारिवारिक सर्वेक्षण। नेक्स्ट है यहाँ पर आपका भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब बना? भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब बना? आपको याद रखना है 2013 में। नेक्स्ट है यहाँ पर ये अंतिम है, आईसीडीएस। आईसीडीएस का पूर्ण रूप क्या है? आईसीडीएस, देखिए आईसीडीएस का अगर बात करें, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज। ठीक है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, एकीकृत एकीकृत बाल विकास योजना, आपको याद रखना है एकीकृत बाल विकास योजना। यह योजना 1975 में प्रारंभ की गई है। छः वर्ष तक के उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं को स्वास्थ्य पोषण एवं शैक्षणिक सेवाओं का एकीकृत पैकेज प्रदान करने की यह योजना है। ठीक है, आपको याद रखना है। आईसीडीएस का पूर्ण रूप हो जाएगा आपका एकीकृत बाल विकास सेवाएं। क्लियर है? तो दोस्तों ये हो गया इस चैप्टर से कुछ वीवीआई क्वेश्चंस। वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, और चैनल में अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में ऐसे ही वीडियोस मिलती रहती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.